रामगढ़ में कृषि वैज्ञानिकों ने किसानों को दिया पोषण वाटिका पर प्रशिक्षण। नैतिक सांस्कृतिक मूल्यों व भारतीय परंपराओं से भावी पीढ़ी को जोड़ने का उद्देश्य विद्या मंदिरों का है दवे। भाटी के निधन पर शोक की लहर। जयपुर में पंचायत समिति गोविंदगढ़ का कनिष्ठ सहायक छह हजार रुपए रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार। शाहिद कपूर, कृति सेनन, डिम्पल कपाड़िया और धर्मेंद्र पहुंचे Jaisalmer. आजादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम के अंतर्गत सांस्कृतिक मंत्रालय भारत सरकार नई दिल्ली की टीम पहुंची Jaisalmer. ये थी अब तक की खास खबरें और आप देख रहे हैं DesertStormNews. मैं हूं योगिता सोनी और अब खबरें विस्तार से। रामगढ़ में कृषि वैज्ञानिकों ने किसानों को दिया पोषण वाटिका पर प्रशिक्षण। रामगढ़ में केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान बिछवाल बीकानेर की ओर से आयोजित एक दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम में क्षेत्र के किसानों को पोषण वाटिका पर प्रशिक्षण दिया गया। किसानों को फसलों व फल सब्जियों के उन्नत किस्म के बीजों के बारे में विस्तृत जानकारी दी गई, जिससे कि किसान कम लागत में अधिक पैदावार ले सके। कृषि वैज्ञानिकों ने खेती के लिए जलवायु व भूमि, खेती की तैयारी, खाद व उर्वरक, उन्नत किस्मों, बुआई के समय बीज की मात्रा व बीजोपचार, बुआई व सिंचाई की विधियों, निराई, गुड़ाई, कीट व रोग नियंत्रण आदि के बारे में विस्तृत जानकारी दी। कृषि वैज्ञानिकों द्वारा किसानों को शुष्क व अर्धशुष्क क्षेत्र में बागवानी करके फसलों से अच्छी उपज लेने संबंधी जानकारी दी गई। केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान बीकानेर के प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर मुकेश कुमार जावट व डॉक्टर बालूराम चौधरी ने किसानों को प्रशिक्षण दिया। इस अवसर पर रामगढ़ ग्राम सेवा सहकारी समिति के व्यवस्थापक रूघाराम चौहान, सहायक बाबूराम चौहान, किसान कन्हैयालाल भार्गव, प्रेम कुमार, मनोज कुमार, सुनील कुमार, मदन सिंह, जुगताराम, जुगल किशोर सहित कई किसान उपस्थित रहे। कार्यक्रम के अंत में व्यवस्थापक रूघाराम चौहान ने प्रशिक्षण लेने आए सभी किसानों का आभार प्रकट करते हुए धन्यवाद ज्ञापित किया व किसानों को सब्जियों के बीजों के किट का निःशुल्क वितरण किया गया। नैतिक सांस्कृतिक मूल्यों व भारतीय परंपराओं से भावी पीढ़ी को जोड़ने का उद्देश्य विद्या मंदिरों का है दवे। आदर्श शिक्षण संस्थान Jaisalmer द्वारा संचालित आदर्श विद्या मंदिर माध्यमिक गांधी कॉलोनी में अभिभावक सम्मेलन आयोजित किया गया। कार्यक्रम के अध्यक्ष रमेश सिंह महेचा, सेवानिवृत्त आईबी, मुख्य अतिथि डॉक्टर घनश्याम जी गोस्वामी, सेवानिवृत्त व्याख्याता, मुख्य व्याख्याता के रूप में महेंद्र कुमार जी दवे व अतिथि मांगीलाल जी टावरी, जिला सचिव भंवरलाल जी कुमावत व स्थानीय प्रबंधक समिति के व्यवस्थापक कंवराराम जी बामणिया द्वारा दीप प्रज्वलित करके कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। प्रधानाचार्य बिरमा राम द्वारा अतिथियों का परिचय व विद्यालय का प्रतिवेदन प्रस्तुत किया गया।
अटल टिंकरिंग लैब के माध्यम से व्यावसायिक कौशल के प्रयोगों का बालकों द्वारा प्रदर्शन किया गया। लैब प्रभारी जितेंद्र जी शर्मा द्वारा भी कौशल विकास के प्रयोग दिखाए गए व व्यावसायिक कौशल विकास की लैब की उपयोगिता के बारे में जानकारी दी गई। भाटी के निधन पर शोक की लहर। Jaisalmer के दक्षिणी बसिया क्षेत्र के कुंडा ग्राम पंचायत के भूतपूर्व सरपंच रतन सिंह भाटी का बुधवार को निधन हो गया। वे बानवे वर्ष के थे। मंगलवार शाम उनका निधन का समाचार मिलते ही जिले सहित आसपास के गांवों में शोक की लहर छा गई। बुधवार को उनके पैतृक निवास स्थान गांव कुंडा में बैकुंठ यात्रा निकाली गई। भाटी दसवीं करने के बाद पुलिस सेवा में कार्यरत हुए। आठ दस वर्ष पुलिस सेवा में रहने के बाद उन्होंने नौकरी छोड़ दी। वे नौकरी छोड़ने के बाद वह कुंडा ग्राम पंचायत में 1960 से 1990 तक लगातार 30 वर्ष सरपंच रहे। ग्राम सेवा सहकारी के अध्यक्ष रहे। भाटी ने मंगलवार शाम को उन्होंने अंतिम सांस ली। जयपुर में पंचायत समिति गोविंदगढ़ का कनिष्ठ सहायक छह हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार। लोकेश कुमार कनिष्ठ सहायक प्रधानमंत्री आवास योजना पंचायत समिति गोविंदगढ़ जिला जयपुर को परिवादी से छह हजार रुपये की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के महानिदेशक भगवान लाल सोनी ने बताया कि एसीबी की जयपुर ग्रामीण इकाई को परिवादी द्वारा शिकायत की गई कि उनकी माताजी के नाम प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत दूसरी किस्त डालने के एवज में लोकेश कुमार कनिष्ठ सहायक प्रधानमंत्री आवास योजना पंचायत समिति गोविंदगढ़ जिला जयपुर द्वारा दस हजार रुपये की रिश्वत राशि मांगकर परेशान किया जा रहा है, जिस पर लोकेश कुमार निवासी plot number 10 Bodh Vihar colony Kacholiya road Chomu जिला जयपुर हाल कनिष्ठ सहायक प्रधानमंत्री आवास योजना पंचायत समिति गोविंदगढ़ जिला जयपुर को परिवादी से छह हजार रुपये की रिश्वत राशि लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। शाहिद कपूर, कृति सेनन, डिम्पल कपाड़िया और धर्मेंद्र पहुंचे Jaisalmer. रुदाली और मैदान जंग जैसी मूवी की शूटिंग के बाद एक बार फिर से डिम्पल कपाड़िया और धर्मेंद्र Jaisalmer आए हैं। डिम्पल करीब 34 साल बाद शूटिंग के सिलसिले में गोल्डन सिटी पहुंची है। इससे पहले वे रुदाली मूवी की शूटिंग में आई थी। वहीं धर्मेंद्र की ये पांचवी मूवी है जिसकी शूटिंग रेगिस्तान के धोरों में होगी। बुधवार की शाम करीब छह बजे बॉलीवुड एक्टर धर्मेंद्र, डिम्पल कपाड़िया, शाहिद कपूर और कृति सेनन Jaisalmer पहुंचे। वे यहां होटल मैरियट में रुके हैं। शाहिद और कृति प्रोड्यूसर दिनेश विजान के बैनर मैडॉक फिल्म्स के तले बनने वाली फिल्म रॉबर्ट रोमकॉम की शूटिंग Jaisalmer की अलग-अलग लोकेशन पे करेंगे। फिल्म का निर्देशन राइटर से डायरेक्टर बने अमित जोशी करेंगे। अमित जोशी इससे पहले Rajkummar Rao starrer trapped India lockdown और मुंबईकर जैसी फिल्में लिख चुके हैं। Jaisalmer में एक साथ चार बड़े सितारों से मिलने के लिए फैंस काफ़ी उत्साहित हैं।
होटल में ही मैन का हुआ भव्य स्वागत। Jaisalmer आए बॉलीवुड के ही मैन धर्मेंद्र का होटल मैरियट पहुंचने पर भव्य स्वागत किया गया। उम्र ज्यादा होने की वजह से धर्मेंद्र को चलने में दिक्कत है, वह धीरे धीरे चलते हैं। होटल वालों ने उन्हें व्हील चेयर भी ऑफर की, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। सर पर हैट लगाए धर्मेंद्र काफी यंग नजर आ रहे थे। वहीं अपने जमाने की मशहूर अभिनेत्री डिम्पल भी काफी खूबसूरत नजर आई। आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम के अंतर्गत सांस्कृतिक मंत्रालय भारत सरकार नई दिल्ली की टीम पहुंची Jaisalmer. भारत की स्वतंत्रता को 75 वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में भारत सरकार द्वारा आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम देश भर में चलाया जा रहा है। इसी श्रृंखला में संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार द्वारा देश की विभिन्न संस्कृतियों के आदान प्रदान व देश की भौगोलिक विषमताओं व देश की सीमा आदि की जानकारी के लिए 16 सदस्यीय दल Jaisalmer पहुंचा। यह दल पाँच दिनों तक Jaisalmer के विभिन्न ग्रामीण व शहरी क्षेत्रों का भ्रमण के साथ ही सीमा क्षेत्र का भ्रमण कर जानकारी से अवगत होंगे। यूथ हॉस्टल ऑफ इंडिया के राजस्थान सचिव घनश्याम खत्री ने बताया कि यूथ हॉस्टल ऑफ इंडिया नई दिल्ली के निर्देशानुसार इस दल के स्वागत व इनके व्यवस्था हेतु यूथ हॉस्टल राजस्थान व राजस्थान के विभिन्न यूनिटों के पदाधिकारियों द्वारा इस दल का Jaisalmer पहुंचने पर होटल राधिका पैलेस में माल्यार्पण कर पुष्प वर्षा कर साफा शॉल व प्रतीक चिन्ह भेंट कर स्वागत किया गया। इस मौके पर youth hostel of India Rajasthan के चेयरमैन मूल सिंह राठौड़ के नेतृत्व में यूनिट के वाइस प्रेसिडेंट महबूब सांवरा, प्रदेश कोषाध्यक्ष नारायण दास प्रजापत, पोकरण यूनिट के चेयरमैन प्रेम सिंह वी एस तंवर, कोषाध्यक्ष दौलत सिंह साकड़ा, पाली यूनिट के चेयरमैन कमल सिंह उदावत, Jaisalmer के चंदन सिंह घोटियाल, तुलसीदास जी जीनगर आदि ने इस दल का पुष्प वर्षा कर स्वागत किया। इस मौके पर चेयरमैन मूल सिंह राठौड़ ने स्वागत करते हुए कहा कि Jaisalmer की मांड धरा अपनी अपनायत व स्नेह के लिए भारतवर्ष में अपना अलग महत्व रखती है। सचिव घनश्याम खत्री ने पाँच दिवसीय कार्यक्रम की संपूर्ण जानकारी दी व दल की तरफ से राजकुमार अग्रवाल ने सभी का धन्यवाद ज्ञापित किया। कार्यक्रम का संचालन पोखरण यूनिट के सचिव रानीदान सिंह भुट्टो ने किया। आज के बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।